हेलो एव्रिवान वेल्कॉम बैक टू माई चैनल आज हम बनाएंगे चार अलग अलग तरीके के कूल और रिफ्रेशिंग मिल्क शेक और यह मिल्क शेक हम बिना इस्क्रीम बनाएंगे तो आप रत में भी इन्हें बना सकते हैं और आपको यह रेसिपी पसंद आती है तो प्ल मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना ना भूले और पास में बैल बटन जरूर दबाएं तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी तो सबसे पहले हम बनाएंगे यहां पे ड्राइफूट मिल्क शेक और यहां पर मैंने कजूर, काजू, बादाम, किश्मिश और पिस सकते हैं और इस ड्राइफूट मिल्क शेक में आप अंजीर भी आड़ कर सकते हैं उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब हम इसमें आड़ करेंगे एक बड़ा चमत चीनी और इसे के साथ हम आड़ कर देते हैं चार से पांच आइस क्यूब्स और अब हम इसमें डा सबस्क्राइब धालेंगे इलाइची पाउडर ढालने के बाद अब हम इसमें आड़ करेंगे साफरा मिल्क तो 10 से 12 केसर को मैंने दूद में भीगो कर रखा था और यह दो चमश दूद्ध हम इसमें आड़ करेंगे और अब हम इन सब को ब्लेंड करेंगे अच्छे से तो एक से डेट मिनट के लिए हम इने ब्लेंड करना है और ये देखिए हमारा ड्राइफ्रूट मिल्कशेक बनकर के तयार है और ये पूरा एक लास मिल्कशेक बनकर के तयार है इसे हम कार्णिश करेंगे पिस्ता के साथ और थोड़ा सा साफ्रान मिल्क डालेंगे उपर से और अब हम बनाएंगे next milkshake जो है चीकू milkshake इसके लिए मैंने यहाँ पर दो चीकू को cut कर लिया है इन्हें हम blender jar में डालेंगे और इसी के साथ हम इसमें थोड़ी सी ice cubes एड़ करेंगे और अब हम इसमें एड़ करेंगे crush almond तो यह बादाम को मैंने एकदम बारिक कर लिया है और वो ही हम इसमें add कर देते हैं अब हम इसमें डालेंगे one tablespoon चीनी और इसे के साथ हम इसमें आदा गिलास ठंडा दूर डालेंगे और इसे हम blend कर लेते हैं तो सेम प्रोसेस है एक से डेट मिनट के लिए हम इसे blend करेंगे और यह चीकू milkshake जो पीने में पहुँआ टेस्टी है बन करके बिल्कुल तयार है और इसे हम garnish करेंगे थोड़े से dry fruits के साथ अब हम बना लेते हैं next milkshake और इसे हम बनाएंगे apple के साथ मैंने हाँ पे half apple को cut करके लिया है और इसमें आट करेंगे हम 10-12 काजू जिससे इस milkshake का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चमचीनी, 4-5 ice cubes और आदा गिलास ठंडा दूद अब हम इसमें आट करेंगे 140 तीस्पून दाल चीनी पाउडर जो इस milkshake का टेस्ट बहुत अच्छा कर देगा और अब हम इन सबको अच्छे से blend करेंगे और blend करने के बाद ये देखिए हमारा apple milkshake बन करके बिल्कुल तयार है आप इसे ठंडा ठंडा सब कीजिए बहुत ही ज़्यादा tasty और healthy milkshake है और इस milkshake को हम garnish करेंगे mixed dry fruits के साथ जिसे हमने बारे कट कर लिया है और ये healthy और tasty milkshake बन करके तयार है और ये है last milkshake जिसे हम बनाएंगे बनाना के साथ तो एक केला मैंने यहाँ पे लिया है और इसे हमने बारे कट कर लिया है इसमें डालेंगे हम बारे कट के वे काजू और बादाम और ये दो चमश लिये है मैंने और इसमें हम one four teaspoon डाल देंगे इलाइची पाउडर और एक बड़ा चमश डालेंगे हम इसमें चीनी और इसे के साथ हम इसमें आदा गिलास ठंडा दूर डालेंगे और दो से तीन ice cubes डालेंगे और इन सब को हम blend कर लेते हैं तो एक से और देट मिनट के लिए हम इन milkshake को blend करना है ताकि इन में कोई भी chunks ना हो अगर आपको इसमें चंक्स अच्छे लगते हैं तो आप इने थोड़ा कम blend भी कर सकते हैं और ये dry fruit बनाना milkshake बनकर की बिल्कुल तयार है तो इस गर में आप इन चार milkshake की रेसिपी को ज़रू ट्राई कीजेगा आप इने वरत में भी बना सकते हैं बहुती टेस्टी और एनरजी से भरपूर है अगर आपको इस रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें शेर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें ये बिल्कुल फ्री है थैंक ये फॉर वर्चिंग